नमस्कार स्वागत है आपका हमारे खास बुलेटिन में मैं हूँ आपके साथ रक्षंदा खान बुलेटिन की शुरुवाद यूपी उनाव रेव केस से जिसमें हर दिन एक नया मोर देखने को मिल रहा है बीतेर अविवार पीडिता का राइबरेली जाते हुए एक सड़क हाथसा हुआ और रास्ते में जाते वक्त ये हाथसा इतना दर्दनाग था कि से सोची समझी शाजिश माना जा रहा था ये से विसलिए क्योंकि जिस ट्रक से ये हाथसा हुआ था उसकी नमबर प्लेट में ग्रीस लगी हुई पाई गई थी हाथसे में पीडिता की मौसी और चाची की मौके पर ही मौत हो गई थी जबकि पीडिता और उनके वकील लाइफ सपोर्टिंग सिस्टम पर है हाथसे की जाच योगी सरकान ने सीवियाई को सौब दी है पर हम आपको सुनाते हैं कि इस मामले में पीडिता की बहन का क्या कहना है लेकिन यहां कि सारे चाचने वाले थे हटी पैकता है तुरंत बुस्कों की तरह दोड़े चले जाते हैं और यहां जो सजादी है इनों ना यह पिलके आयता है पहले पुल दी जिंगा से चाची गवाद थी क्यूंकि सारी बात पीड़ता ने चाची को बताई थी बहन को सुनने के बाद अब हम आपको ये भी बताते हैं कि अब तक इस मामले में क्या क्या हुआ चार जून 2017 को पीड़िता विधायक खुल दीब सींग के यहां कहीं नौकरी लगवानिक ले गई थी विधायक ने उसकी इसी मजबूरी का फायदा उठाया था उनका रेप किया जिसके बाद 11 जून 2017 को पीड़िता के परिवार वालों ने गुमशुद्गी की रिपोर्ट दर्श कराई थी बाई जून 2017 को पीड़िता और रईया के गाउं में मिली उसके बाद उसकी कोट में पेशी हुई और जहां बयानों को दर्श किया गया उसके बाद पीड़िता 3 जुलाई 2017 को अपनी एफायार में विधायक कुल दीब और उनके छोटे भाई का नाम भी शामिल करती है चार अप्रेल 2018 को पीड़िता के पीड़िता के पिता को आम्स एक्ट के जरीए गिरिफतार कर लिया जाता है गिरिफतारी के महज 5 दिन के अंदर उनकी पुलिस हिरासत में ही मौत हो जाती है पिता की मौत के बाद यूपी सरकार ने ये के सीबियाई को सौब दिया था और 13 अप्रेल 2018 में विधायक को गिरफतार कर लिया गया था और 11 जुलाई 2018 को सीबियाई ने चार्टशी डायर की और विधायक को अभियुक्त माना महज एक साल बाद 28 जुलाई 2019 को पीडिता सडक हाथ से का शिकार हो जाती है जारकंड से दिल धैलाने वाला मामला सामने आया है जहां पहले तो 3 साल की बच्ची को अगवा किया जाता है फिर उसके साथ दुशकर्म यही नहीं दुशकर्म के बाद उसे तड़कता मरने नहीं छोड़ा जाता उसे हैवानों द्वारा सर काट कर मौत के घाट उतारा गया है गटना 26 जुलाई की है जहां टाटन अगर रेलवे स्टेशन के प्लैटफॉर्म से 3 साल की बच्ची को अगवा किया गया और अगवा करने के बाद मासूम के दोनों हैवानों ने हैवानियत को अंजाम दिया उसके बाद बच्ची को मौत किये आगोश में सुलाने के लिए दरिंदों ने उसका गला काट दिया पुलिस की माने तो उनके पास बच्ची की गुमशुद्गी की रिपोट आई थी और तभी से बच्ची की खोच चल रही थी पांचवे दिन पता चलता है कि रामधीन बागान में एक लाश मिली है जो की पूरी नंगी थी और सिर भी कटा हुआ था अभी तक इस मामले में पुलिस ने तीन लोगों को गिरफतार कर लिया है और मामले की तब्तीश कर रही है हां तकलीफ तो होती है अब क्या बोले सर अब लोग जैसा बोलेंगे सही है इस पर क्या कह सकते हैं गरीब लोग हैं सहना तो पड़ेगा सर ये अलफाज हमारे नहीं हैं ये अलफाज हैं फयास के जी हाँ आप सही समझें उसी फयास की बात कर रहे हैं जिसके हाथ से खाना लेने को सिर्फ इसलिए मना कर दिया गया क्योंकि वो मुस्लिम समुदाय से था आज हमने दिल में इतनी नफरत पाल ली है कि भूब को भी हम धर्म की भेट चड़ा रहे हैं देखिए रिपोर्ट आपको बताते चले ये एक शोशल मीडिया पर चल रहा वार है ये वो वार वो नहीं जिसमें कोई ट्रोल हो रहा हो ये तो वो वार है जो 21 सदी में जीने के बाद दी ये एहसास दिलाता है कि हम धर्म की लखीरों पर ही अटके हुए हैं हां एक अमिर्ष शुल्प नाम का शक्स है जो जमेटो से खाना ओरडर करता है और फिर कैंसल भी सिर्फ इसलिए करता है क्योंकि वो खाना कोई अन्य धर्म का शक्स ला रहा था अमिन अपनी सफाई में ये भी कहता है कि सावन का महीना चल रहा है इसलिए हमने order cancel किया वो अपने message का भी screenshot शेयर करता है इसके जवाब में जमेटो द्वारा जवाब दिया जाता है कि जवाब में जमेटो लिखता है खाने का कोई धर्म नहीं होता भोजन तो अपने आप में एक धर्म है तो वहीं दिपेंद्र गोयल भी लिखते हैं कि हम भारत की मूलभावना पर गर्व करते हैं अपने ग्राहक और प्राटनर्स की विवदिता पर गर्व है हमें हमारे आदर्शों के आड़े आने वाले किसी बिजनस के हाथ से चले जाने पर हमें कोई तकलीफ नहीं चलिए आपको हम विदेश की खबर से रूबरू कराएं तो इस वक्त खबर आ रही है कि अमेरिकी गूफिया अधिकारियों के मताबिक बताया जा रहा है कि अलकायदा के संस्थापक उसामा बिनलादिन के बेटे हमजा बिनलादिन की मौत हो गई है हारा कि ये तो साफ नहीं हो पाया है कि हमजा की मौत कब और कहां हुई पर एक मीडिया रिपोर्ट के मताबिक बताया गया है कि हमजा की मौत हो गई है देखे रिपोर्ट आपको जानकारी दे तो इस साल फरवरी में अमेरिकी सरकार ने हमजा का पता बताने वाले को 10 लाग US डॉलर देने की घोशना की थी माना जाता है कि हमजा बिलादिन की उम्रत 30 साल की थी हमजा ने अमेरिका और अन्य देशों पर हमला करने की अपील करने वाला एक ओडियो और वीडियो संदेश चारी किया था इस बिलिटिन में इतना ही मुझे दीजे एजादब देखते रहे हैं समाचार इंडिया खबर से लेकर असरतर धन्यवाद